तो हेलो गाइस, स्वागत है हमारे चैनल में, इसका नाम है The Be Sports. आज हम बात करेंगे Football और क्रिकेट दोनों से रिलेटेड कुछ न्यूज़। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। वीडियो शुरू करने से पहले यार इस वीडियो के बाद भी एक और वीडियो आएगा, तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना एंड अगर बेल आइकन नहीं, नहीं दबाया तो जरूर बेल आइकन दबा देना। तो यार शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो सबसे पहला जो न्यूज़ आ रहा है Mumbai City FC की तरफ से। तो Mumbai City FC ने साइनिंग कंप्लीट कर लिया Vikram Pratap Singh का। तो Vikram Pratap Singh जो कि एक 18 year old right wing position के प्लेयर है, बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड प्लेयर है Vikram Pratap Singh एंड उन्होंने 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है Mumbai City FC के साथ एंड डेफिनेटली ये बहुत ही बढ़िया साइनिंग मैं बोलूंगा Mumbai City FC के लिए। एंड देखना होगा कि इस साल, अ, Vikram Pratap Singh को कितना मौका दिया जाता है। डेफिनेटली मैं चाहता हूँ कि इनको मौका दिया जाए क्योंकि ये इंडिया के फ्यूचर है, बट देखते हैं इनको कितना मौका दिया जाता है एंड इनका परफॉर्मेंस इस साल Mumbai City FC का ओके कैसा रहता है। तो नेक्स्ट न्यूज़ आ रहा है वो भी आ रहा है Mumbai City FC की तरफ से। तो Mumbai City FC ने एक और प्लेयर का साइनिंग कंप्लीट कर दिया है जो कि Ayush Chhikara. तो Ayush Chhikara जो कि एक 18 year old central forward position के प्लेयर है, उनको मेनली Mumbai City FC ने अपने रिजर्व टीम के लिए खरीदा है एंड वो R F Y C academy के प्लेयर है, बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है। 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने भी साइन किया है Mumbai City FC के साथ एंड देखना होगा कि उनका परफॉर्मेंस Mumbai City FC में आ, कैसा रहता है। मेनली वो रिजर्व टीम का होकर ही खेलेंगे, आई लीग के सेकंड डिवीजन में खेल सकते हैं। अब देखते हैं क्या होता है। तो नेक्स्ट न्यूज़ आ रहा है Mumbai City FC की तरफ से। तो Mumbai City FC ने Mandar Rao Desai का भी साइनिंग ऑफिशियली अनाउंस कर लिया। Mandar Rao Desai जो कि एक 28 year old left back position के प्लेयर है, लास्ट सीजन उनका परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया था एंड उन्होंने 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है Mumbai City FC के साथ, जो कि काफ़ी बढ़िया मैं बोलूँगा क्योंकि Mumbai City FC धीरे धीरे अपना साइनिंग अनाउंस कर रहा है। ये साइनिंग तो बहुत पहले हो ही गया था, ये तो हम सबको पता ही है, बट हाँ अभी धीरे धीरे Mumbai City FC अनाउंसमेंट कर रहा है एंड देखना होगा कि नेक्स्ट और कौन से कौन से प्लेयर का अनाउंसमेंट होना बाकी है। बाय the way अभी तो बहुत सारे प्लेयर्स का बाकी है एंड धीरे धीरे अनाउंसमेंट सारे ही प्लेयर्स का होगा, बट हाँ डेफिनेटली Mandar Rao Desai एक काफ़ी इंपॉर्टेंट साइनिंग है Mumbai City FC के लिए। देखना होगा इस साल Mandar Rao Desai Mumbai City FC का ओके कैसा परफॉर्म करते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज आ रहा है वो आ रहा है Bengaluru FC की तरफ से। तो Bengaluru FC बात कर रहे हैं Victor Vazquez के साथ एंड ऑलमोस्ट एडवांस टॉक में बात चल रहा है एंड Victor Vazquez जो कि एक 33 year old central attacking midfield position के प्लेयर है एंड उन्होंने बार्सिलोना बी टीम में खेला है, क्लब ब्रुगे में खेला है, टोरंटो एफसी में खेला है एंड अल अरबी एससी में खेला है, मतलब कतार के स्टार लीग में खेला है एंड काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है Victor Vazquez. Central attacking midfield position में उनका काफ़ी अच्छा एक पकड़ है एंड लास्ट सीजन उनका परफॉर्मेंस एवरेज बोलूँगा, उतना अच्छा नहीं था, उत-, उतना मौका भी उनको नहीं दिया गया था, बट डेफिनेटली वो बहुत ज़्यादा एक एक्सपीरियंस प्लेयर है। देखना होगा अगर वो बेंगलुरु FC में आते तो उनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हाई होंगे अगर वो बेंगलुरु FC में आते हैं तो, बट ये तो फ्यूचर में पता चल ही जाएगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ आ रहा है हमारा Bengaluru FC की तरफ से। तो Raul Becerra के साथ आ, बात कर रहे हैं Bengaluru FC. ये बस एक र्यूमर है कि Raul Becerra का साइनिंग Bengaluru FC कंप्लीट करने के बहुत ज़्यादा क्लोज है, ये मैं र्यूमर पहले ही बता देता हूँ, बट हाँ बात कर रहे हैं, आ, उनका एज है 33, वो एक सेंट्रल फॉरवर्ड पोजीशन के प्लेयर है। अब दिक्कत यहाँ पे ये कि ऑलरेडी Bengaluru FC के पास इतने सारे सेंट्रल फॉरवर्ड पोजीशन के ऑप्शन हैं एंड उसके बाद भी एक और सेंट्रल फॉरवर्ड पोजीशन का प्लेयर खरीदना मुझे कुछ आ, अभी तो कुछ दिमाग में बैठ नहीं रहा है, बट देखते हैं कोचेस के अपने स्ट्रेटजीज होते हैं डेफिनेटली एंड मुझे लगता है उनका शायद फॉर्मेशन कुछ अलग होगा, बट हाँ Raul Becerra जो कि एक Thirty three year old central forward position के प्लेयर है। उन्होंने मेनली अर्जेंटीना में ही खेला हुआ एक अर्जेंटीनियन प्लेयर है। उनका लास्ट क्लब था उम सलाल एससी जो कि कतार के स्टार लीग का क्लब है। काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस था उनका वहाँ पे। 11 मैचेस में उन्होंने पाँच गोल किए। सो डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है उनका कतार स्टार लीग में। एंड देखना होगा अगर वो बेंगलोर एफसी में आते तो उनका परफॉर्मेंस बेंगलोर एफसी का होगा कैसा रहता है। तो नेक्स्ट आ रहा है Northeast United FC की तरफ से। तो Northeast United FC ने ऑफिशियली साइनिंग अनाउंस कर दिया है Kwesi अपिया का। तो Kwesi अपिया जो कि एक thirty year old central forward position के प्लेयर है, उन्होंने एक साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है Northeast United FC के साथ। उन्होंने क्रिस्टल पैलेस में खेला है, एएफसी विम्बलडन उनका लास्ट क्लब था, इंग्लैंड में उन्होंने मेनली खेला है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्लेयर है Kwesi अपिया। देखना होगा कि उनका Northeast United FC में परफॉर्मेंस कैसा रहता है। सो नेक्स्ट आ रहा है East Bengal की तरफ से। तो East Bengal ने पांच प्लेयर्स को बोल दिया कि आप दूसरे क्लब्स देख सकते हो, क्योंकि उन पांच प्लेयर्स को प्री सीजन से प्री सीजन के प्लेयर्स जो लिस्ट है उनमें से निकाल दिया गया है। वो पांच प्लेयर्स है Cavin Lobo, Keegan Pereira, Brandon V, Girik Khosla and Rino Anto. तो इनको बोल दिया गया कि अगर आप चाहो तो आप दूसरा क्लब्स देख सकते हो, क्योंकि रॉबी फोलर का जो प्लेइंग स्टाइल है या फिर वो जैसे प्लान करे उसमें ये पांचों प्लेयर्स फिट नहीं बैठते एंड उनको बोल दिया गया कि आप चाहो तो दूसरा क्लब देख सकते हो, जो कि मुझे लगता है काफ़ी सही डिसीजन है East Bengal की तरफ से, आ, क्योंकि ये सारे बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, इनके अंदर पोटेंशियल है and Rino Anto and Cavin Lobo तो काफ़ी अच्छे प्लेयर भी है, Keegan Pereira भी। सो डेफिनेटली इनको बोल दिया गया कि आप दूसरे क्लब देख सकते हो। अब देखते हैं ये कौन से क्लब में जाते हैं या फिर वो East Bengal में ही रहना पसंद करेंगे। सो नेक्स्ट आ रहा है Bengaluru FC and East Bengal दोनों को लेके। सो दोनों ही इंटरेस्टेड है Matthew Ridenton के ऊपर। अब मैंने कुछ दिनों पहले ही कवर किया था कि Matthew Ridenton, actually last video में मैंने कवर किया था कि Matthew Ridenton के ऊपर East Bengal इंटरेस्टेड है, बट हाँ अभी Bengaluru FC भी इंटरेस्टेड है Matthew Ridenton के ऊपर। Matthew Ridenton जो कि twenty four year old central defensive midfield position के प्लेयर है एंड उन्होंने ब्रिस्बेन रोअर में खेला है, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है उनका एंड उन्होंने न्यूकैसल जेट्स में खेला है, वेलिंगटन फिनिक्स में खेला है एंड ऑकलैंड सिटी में भी वो थे। तो डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया प्लेयर है Matthew Ridenton एंड ज्यादा एज भी नहीं है उनका, उनका एज बस 24 है। सो डेफिनेटली ये साइनिंग तो किसी भी क्लब के लिए बहुत ही बढ़िया साइनिंग होगा, बट देखना होगा कि क्या Matthew Ridenton East Bengal या फिर Bengaluru FC में से कौन से क्लब में आते हैं। सो नेक्स्ट न्यूज आ रहा है हमारा IPL को लेके। सो IPL में कल मैच था आरसीबी वर्सेस किंग्स इलेवन पंजाब, काफी बढ़िया मैच में बोलूंगा एंड फाइनली किंग्स इलेवन पंजाब बहुत दिनों बाद ये मैच जीतती है एंड किंग्स इलेवन पंजाब को बैटिंग में ऑलमोस्ट सारे बैट्समैन ने बहुत ही अच्छा बैटिंग किया है एंड क्रिस गेल का कल फर्स्ट मैच था इस IPL में, उन्होंने उनका परफॉर्मेंस लिटरली देखने लायक था, बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस मैं बोलूंगा क्रिस गेल की तरफ से। एंड अगर हम लोग बात करें आरसीबी का बैटिंग का तो विराट कोहली डेफिनेटली बहुत ही अच्छा एक फॉर्म में एंड उन्होंने काफी बड़ी इनिंग्स भी खेला है एंड क्रिस मॉरिस ने एक छोटा सा इनिंग्स खेला है बट बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इनिंग्स खेला है। एंड अगर हम लोग बात करें किंग्स इलेवन पंजाब के बॉलिंग के बारे में तो overall bowling attack Kings Eleven Punjab का अच्छा था एंड आरसीबी के अगर हम लोग बॉलिंग का बात करें तो इसुरु उदाना नवदीप सैनी, इन दोनों ने काफ़ी बढ़िया बॉलिंग किया एंड क्रिस मॉरिस ने भी काफ़ी बढ़िया बॉलिंग किया। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया मैच था एंड किंग्स इलेवन पंजाब वो मैच जीत गई। तो आज का जो मैच है मुंबई इंडियंस वर्सेस के के आर, दोनों ही काफ़ी बढ़िया टीम है इस साल, इन दोनों ही टीम का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है एंड मुंबई इंडियंस के लिए ये मैच जीतना इंपॉर्टेंट है अगर उनको नंबर वन पोजीशन में रहना है तो। एंड केकेआर के लिए भी ये मैच जीतना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ताकि वो टॉप फोर में अपना पोजीशन एक अच्छा स्ट्रॉन्ग बना पाए। एंड बट हम लोगों ने देखा है कि केकेआर और मुंबई इंडियंस का जब भी मैच होता है तो केकेआर चोक कर जाते हैं मैच में और उनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा होता नहीं है मुंबई इंडियंस के मैचेस में। तो मुझे लगता है ये मैच कहीं ना कहीं मुंबई इंडियंस से अपर हैंड रखते हैं एंड ये मैच मुंबई इंडियंस जीत जाएंगे। तो आपको क्या लगता है आप नीचे कमेंट करके जरूर बताना। सो बस गाइस आज के लिए इतना ही। आज दूसरा वीडियो आएगा तो जरूर subscribe कर लेना चैनल को एंड बेल आइकन दबाना लेना। So thank you for watching this video. मैं मिलता हूं आपको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।